पिशाच मोचन कुंड एवं कपरदीश्वर का महातम में पिशाच तथा शंकुकर्ण मुनी के मुक्त होने की कथा और गया आदी तीर्थों की महिमा नारच जी कहते हैं युधिश्टर वाराणसी पुरी में कपरदीश्वर के नाम से प्रसिद एक शिवलिंग है जो अभिनाशी माना गया है वहां स्टान करके पित्रों का विधिवत तरपन करने से मनुश्य समस्त पापों से मुक्त हो जाता है तथा भोग और मोक्ष को प्राप्त कर लेता है काशिपुरी में निवास करने वाले पुरुषों के काम, क्रोध, आधी दोश तथा संपूर्ण विग्न कपरदीश्वर के पूजन से नश्ट हो जाते हैं इसलिए परम उत्तम कपरदीश्वर का सदेव दर्शन करना चाहिए यतन पूर्वक उनका पूजन तथा वेदोक्त स्तोत्रों द्वारा उनका स्तवन भी करना चाहिए कपरदीश्वर के स्थान में नियम पूर्वक ध्यान लगाने वाले शात्यचित योगियों को छे मास में ही योग सिध्धी प्राप्त हो जाती है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है पिशाच मोचन कुंड में नहा कर कपरदीश्वर के दर्शन से मनुष्य के ब्रह्मात्य आदी पाप भी नश्ट हो जाते है पूर्वकाल की बात है कपरदीश्वर क्षेत्र में उत्तमवरत का पालन करने वाले एक तपस्वी ब्रह्मन रहते थे उनका नाम था शंकुकर्ण वे प्रती दिन भागवान शंकर का पूजन रुद्र का पाठ तथा निरंतर ब्रह्मसरो प्रणव का जब करते थे उनका चित योग में लगा हुआ था वे मरण परियंत काशी में रहने का नियम लेकर पुष्प, धूपादी उपचार, स्तोत्र, नमस्कार और परिक्रमा आदी के द्वारा भगवान कपिर्दिश्वर की अराधना करते थे एक दिन उन्होंने देखा एक भूखा प्रेत सामने आकर खड़ा है उसे देख मुनिश्रेश्ट शंकुकर्ण को बड़ी दया आई, उन्होंने पूछा तुम कौन हो और किस देश से यहां आई हो पिशाज भूख से पेड़ित हो रहा था, उसने शंकुकर्ण से कहा मुने मैं पूर्व जन में धन धाने से संपन ब्रामन था, मेरा घर, पुत्र, पौत्रादी से भरा था किन्तु मैंने केवर कुटुम्ब के भरन पोशन में आसक्त रहने के कारण कभी देवताओं, गायों और अतितियों का पूजन नहीं किया कभी थोड़ा बहुत भी पुन्ने का कारे नहीं किया, अतह इस समय भूख प्यास से व्याकुल होने के कारण मैं हिता अहित का ज्यान खो बैठा हूँ प्रभो यदि आप मेरा उद्धार का कोई उपाय जानते हो तो कीजिए, आपको नमस्कार है, मैं आपकी शरण में आया हूँ शंकु करने कहा, तुम शीग्र ही एकागरचित होकर इस कुंड में स्नान करूँ इससे शीग्र ही इस ग्रणत योनी से छुटकारा पा जाओगे। दयालू मुनी के इस प्रकार कहने पर पिशाच ने त्रिनेत्रधारी देववर भगवान कपी दीश्वर का स्मरण किया और चित को एकागर करके उस कुंड में गोता लगाया। मुनी के समीप गोता लगाते ही उसने पिशाच का शरीर त्याग दिया। भगवान शिप की कृपा से उसे ततकाल बोध प्राप्थ हुआ और मुनिश्वरों का समुदाय उसकी स्तुती करने लगा। ततपशाच जहां भगवान शंकर विराजते हैं उस त्रिय महिश्रेश धाम में वे प्रवेश कर गया। पिशाच को इस प्रकार मुक्त हुआ देख मुनी को बड़ी प्रसंता हुई। उन्होंने मनही मन भगवान महिश्वर का चिंतन करके कपरदीश्वर को प्रणाम किय तथा उनकी इस प्रकार स्थुती करने लगे। भगवन आप जटा जूट धारन करने के कारण कपरदी कहलाते हैं। आप परात पर सबके रक्षक एक अध्वितिये पुरान पुरुष, योगेश्वर, इश्वर, आदित्य और अगनी रूप तथा कपिल वर्ण के व्रिश तब नंदीश्वर पर आरूण हैं। मैं आपकी शरण में आया हूँ। आप सबके हिदय में स्थित सारभूत ब्रह्म हैं। हिरण में पुरुष हैं, योगी हैं तथा सबके आदि और अनन्त हैं। आप रूप दुख को दूर करने वाले, अतह आपको रुद्र कहते हैं। आप आकाश में व्यापक रूप सिस्थित, महमुनी, ब्रह्म सुरूप एवं परम पवित्र हैं। मैं आपकी शरण में आया हूँ। आप सहस्त्रों चरण, सहस्त्रों नेत्र तथा सहस्त्रों मस्तकों से युक्त हैं। आपके सहस्त्रों रूप हैं, आप अंधकार से परे और वेदों की भी पहुँच के बाहर है कल्यानुत पादक होने से आपको शंभु कहते है आप हरने गर्ब आदी देवताओं के स्वामी तथा तीन नेत्रों से सुशोबित है मैं आपको प्रणाम करता हूँ जिन में इस जगत की उत्पत्ती और ले होती है जिन शिव स्वरुप परमात्मा ने इस समस्त तृष्य प्रपंच को व्याप्त कर रखा है तथा जो वेदों की सीमा से भी परे हैं उन भगवान शंकर को प्रणाम करके मैं सदा के लिए उनकी शरण में आपड़ा हूँ जो लिंग रहित अर्थात किसी के पहचान में ना आने वाले आलोक शुन्य जिन्हें कोई प्रकाशित नहीं कर सकता जो स्वयम प्रकाश है स्वयम प्रभू चेतना के स्वामी एक रूप तथा ब्रह्मा जी से भी उत्कृष्ट परमेश्वर है जिनके से वा दूसरी कोई वस्तु है ही नहीं तथा जो वेद से भी परे हैं उन्हें आप भगवान कपिदिश्वर को मैं नमस्कार करता हूं सबीज समाधी का त्याग करके निर्बीच समाधी को सिद्ध कर परमात्मा रूप एवं योगी जन जिसका साक्षातकार करते हैं और जो वेद से भी परे है वह आपका ही सुरूप है मैं आपको सदा प्रणाम करता हूं जहां नाम आदी विशेश्वर की कलपना नहीं है जिनका सुरूप इन चर्म चक्षूओं का विशे नहीं होता तथा जो स्वेम्भू कारण हीन तथा वेद से परे हैं उन्हीं आप भगवान शिव की मैं शरण में हूं और सदा आपको प्रणाम करता हूं जो देह से रहित, ब्रह्म, अर्थात, व्यापक विज्ञान में भेद शून्य और एक अध्वितिय हैं तथा पी वेदवाद में आसक्त मनुष जिसमें अनेकता देखते हैं उस आपके वेदातीत सुरूप को मैं नित्यपरणाम करता हूं जिससे प्रकृति की उत्पत्ती हुई है सुयम, पुराण पुरुष आप जिस तेज के रूप में धारन करते हैं जिसे देवगर्ण सदा नमसकार करते हैं तथा जो आपकी जियोती में सन्निहित है उस आपके सुरूप भूत ब्रहत काल को मैं नमसकार करता हूं मैं सदा के लिए कार्टि के के स्वामी की शरण में जाता हूं स्थाणू का आश्रे लेता हूं केलाश परवत परशेन करने वाले पुराण पुरुष शिव की शरण में पढ़ा हूं भगवन आप कश्ट हरने के कारण हर कहलाते हैं आपके मस्तक में चंद्रमा का मुकुट शोभा पा रहा है तथा आप पिनाक नाम से प्रसिद धनुष को धारण करने वाले हैं मैं आपकी शरण ग्रहन करता हूं इस प्रकार भगवान कपरदी की स्तुती करके शंकुकर्ण प्रणव का उचारण करते हुए प्रित्वी पर दंड की भांती पढ़ गए उसी समय शिव सुरूप उतक्रिष्ट लिंग का प्रादुर्भाव हुआ जो ग्यान में तथा अत्यंत आनंद सुरूप था आग की भांती उसमें करोडों लप्तें निकल रही थी महात्मा शंकुकर्ण मुक्त होकर सर्वव्यापी निर्मल शिव सुरूप हो गए और उस विमल लिंग में समा गए राजन यह मैंने तुमें कपरदी का गूड महातम में बतलाया है जो प्रतिदिन इस पाप नाशिनी कथा का श्रवण करता है वे निश्पाप एवं शुद्ध चित होकर भागवान शिव के समीब जाता है जो प्रातरकाल और मध्यान की समय शुद्ध होकर सदा ब्रह्मपार नामक इस महास्तोत्र का पाठ करता है उसे परमयोकी प्राप्ति होती है तदन अंतर गया में जाकर ब्रह्मपार का पालन करते हुए एकागर चित होकर स्नान करें भारत वहाँ जाने मात्र से मनुष्य को अश्मेग्य का फल प्राप्त होता है वहाँ अक्षेवट नामका बट रिक्ष है जो तीनों लोकों में विख्यात है राजन वहाँ पित्रों के लिए जो प्रिंडदान किया जाता है वे अक्षे होता है उसके बाद महानदी में स्नान करके देवताओं और पित्रों का तरपन करें इससे मनुश्य अक्षेवट नोकों को प्राप्त होता है तथा अपने कुल का भी उद्धार कर दीता है तद पशाद ब्रहमा रणने में स्तित्व ब्रहम सर को यात्रा करें वहाँ जाने से पुंडरिक यग्य का फल प्राप्त होता है राजेंद्र वहां से विख्यात धेनुक तीत को प्रस्तान करें वहां एक रात रहकर तिल की धेनु दान करें ऐसा करने वाला पुरुष सब पापों से शुद्ध हो निश्य ही सोम लोक में जाता है वहां बच्छडे सहित कपिला गौ के पदचिन आज भी देखी जाते हैं उन पदचिन्नों में से जल लेकर आचमन करने से जो कुछ गोर पाप होता है वह नश्ट हो जाता है वहां से गृद्रवट की यात्रा करें वेशूलधारी भगवान शंकर जी का स्थान है महा शंकर जी का दर्शन करके भस्म स्नान करें सारे अंगों में भस्म लगाएं ऐसे करने वाला यदि ब्रामन हो तो उसे बारह वर्षों तक ब्रत करने का फल मिल जाता है और अन्यवर्ण के मनुश्यों का सारा पाप नश्ट हो जाता है तत्पश्यात उधे परवत पर जाएं वहां सावित्री के चर्ण चिन्नों का दर्शन होता है उस तीर्थ में संध्यों पासन करना चाहिए इस से एक ही समय में बारह वर्षों तक संध्या करने का फल प्राप्त हो जाता है तत्पश्यात वहीं योणिद्वार के पास जाए ते विख्यात स्थान है उसके पास जाने मात्र से मनुष्य गर्भवास के कष्ट से चुटकारा पा जाता है राजन जो मनुष्य शुक्ल और कृष्ण दोनों पक्षों में गया में निवास करता है ते अपने कुल की साथ पीडियों का उद्धार कर देता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है राजन तत्पश्यात तीर्थ सेवी बनुष्य फल्गु नदी के किनारे जाए वहाँ जाने से अशुमेग यग्य का फल पाता और परम सिद्धी को प्राप्त होता है तदन अंतर एकावरिचित हो धर्म प्रिष्ट की यात्रा करें जहां धर्म का नित्य निवास है वहाँ धर्म के समीप जाने से अशुमेग यग्य का फल मिलता है वहाँ से ब्रह्मा जी के उत्तम तीर्थ को प्रस्थान करें और वहाँ पहुचकर प्रत का पालन करते हुए ब्रह्मा जी की पूजा करें इससे राचुय और अशुमेग यग्यों का फल मिलता है इसके बाद मरी नाग दीर्थ में जाए वहाँ सहस्त्र गौदानों का फल प्राप्त होता है उस दीर्थ में एक रात निवास करने पर सब पापों से चुटकारा मिल जाता है इसके बाद प्रम्रिशी कोटम के बन में जाए वहाँ अहल्या कुण्ड में स्नान करने से परमगती की प्राप्ती होती है उसके बाद राजश्री जनक का कूप है जो देवताओं द्वारा भी पूजित है वहाँ स्नान करके मनुष्य विश्णू लोग को प्राप्त कर लेता है वहाँ से विनाशन तीर्थ को जाए जो सब पापों से मुक्त कराने वाला है वहाँ की यात्रा से मनुष्य अश्मेक यग्यका फल पाता और सोम लोग को जाता है ततपशाथ संपूर्थ तीर्थों के जल से प्रकट हुई गंद की नदी की यात्रा करें वहाँ जाने से मनुष्य वाजबे यग्यका फल पाता और सूर्य लोग को जाता है धर्मक्गी युधिष्टर वहां से धुरुप के तपुवन में प्रवेश करें महाभाग वहां जाने से मनुष्य यक्षलोक में आनंद का अनुभव करता है तदनंतर सिद्ध सेवित कर्मदा नदी की यात्रा करें वहां जाने वाला मनुष्य पुंडरिक यग्य का फल पाता और सोम लोग को जाता है राजा युधिष्टर ततपशात महेशुरी धारा के समीब जाना चाहिए वहां यात्री को अश्मिक यग्य का फल मिलता है और वहे अपने कुल का उद्धार कर देता है देव पुष्करणी तीर्थ में जाकर स्नान से पवित्र हुआ मनुष्य कभी दुर्गती में नहीं पड़ता और वाजबे यग्य का फल पाता है इसके बाद प्रमचर्य का पालन करते हुए एकाग्रचित हो माहिश्वर पद की यात्रा करे वहां स्नान करने से अश्मेग यग्य का फल मिलता है भरच्रेश्ट माहिश्वर पद में एक करोर तीर्थ सुने गए हैं उनमें स्नान करना चाहिए इससे पुंडरिक यग्य के फल और विश्णुलोग की प्राप्ति होती है तदनंतर भगवान नारायन के स्थान को जाना चाहिए जहां सदा ही भगवान श्रीहरी निवास करते हैं ब्रमादी देटा तपुधन रिशी बारों आदित्य आठों वसू और ग्यारों रुद्र वहां उपस्तित होकर भगवान जनार्दन की उपासना करते हैं वहां अद्भुत कर्मा भगवान विश्नु का विग्रहर शाल ग्राम के नाम से विख्यात है इस तीर्थ में अपनी महिमा से कभी चियूत न होने वाले और भगतों को वरप्रदान करने वाले त्रिलो की पती श्री विश्नु का दर्शन करने से मनुष्य विश्नु लोग को प्राप्त होता है वहां एक कुआ है जो सब पापों को हरने वाला है उसके चारों और समुद्रों के जल उपस्तेत रहता है वहां स्टान करने से मनुश्य कभी दुर्गती में नहीं पड़ता और अभिनाशी एवं महान देवता वर्दायक विश्णु के पास पहुंच कर तीनों रिणों से मुक्त हो चंद्रमा की भांती शोभा पाता है जाती स्मर्टीर्थ में स्नान करके पवित्र एवं शुद्ध चित हुआ मनुश्य पूर्जन के स्मरण की शक्ति प्राप्त करता है वटके श्वर में जाकर उपवास पूर्वक भगवान केशव की पूजा करने से मनुश्य मनोवांचित लोकों को प्राप्त होता है तत्पर्षाज सब पापों से छुटकारा दिलाने वाले वामन तीर्थ में जाकर भगवान श्री हरी को प्रणाम करने से मनुश्य कभी दुर्गती को नहीं प्राप्त होता भरत का आश्रम भी सब पापूं को दूर करने वाला है वहां जाकर महापातक नाशिनी कौशी की अर्थात कोसी नदी का सेवन करना चाहिए ऐसा करने वाला मानव राच्वी यग्य का फल पाता है तदनंतर परम उत्तम चंपकारण्य अर्थात चंपारण की यात्रा करें वहां एक रात उपवास करने से मनुष्य सहस्त्र गौदानों का फल पाता है तदपश्यात कन्या संवेद नामक तीर्थ में जाकर नियम से रहें और नियमा नुकूल भोजन करें इससे प्रजापती मनु के लोकों की प्राप्ती होती है जो कन्या तीर्थ में थोड़ा सा धन दान करते हैं उनका वेदान अक्षय होता है निष्ठावास नामक तीर्थ में जाने से मनुष्य आश्य में यग्य का फल पाता और विश्णू लोक को जाता है नश्रेश्ट जो मनुष्य निष्टा के संगम में दान करते हैं वे शोग रोक से रहित ब्रह्म लोक में जाते हैं निष्टा संगम पर महरिशी वसिष्ट का आश्रम है देवकूठ तीर्थ की यात्रा करने से मनुष्य आश्य में ग्यग्य का फल पाता और अपने कुल का उद्धार कर देता है वहां से कोशिक मुनी के कुंड पर जाना चाहिए जहां कुशिक गोत्र में उत्पन महरिशी विश्वा मित्र ने परम सिधी प्राप्त की थी भरत श्रेश्ट वहां धीर पुरुष को कोशिकी नदी के तक पर एक मास तक निवास करना चाहिए एक ही माज में वहाँ अश्रमे ग्यग्य का पुन्य प्राप्थ हो जाता है कालिका संगम एवं कौशिकी तथा अरुना के संगम में सनान करके तीन राद तक उपवास करने वाला विद्वान सब पापों से मुक्ध रो जाता है सक्रिंदी नामक तीर्थ में जाने से द्विज कृतार्थ हो जाता है तथा सब पापों से शुद्ध हो स्वर्ग लोग को प्राप्थ होता है मुनिजन सेवेत और ध्यानक तीर्थ में जाकर स्नान करना चाहिए इससे सब पाप छूट जाते हैं तदनंतर चंपापुरी में जाकर गंगा जी के तड़ पर तरपन करना चाहिए वहां से दंडारपन में जाकर मनुष्य सहस्त्र गौदानों का फल प्राप्थ करता है तदनंतर संध्या में जाकर सद्विद्या नामक उत्तन तीर्थ में स्नान करने से मनुष्य विद्वान होता है उसके बाद गंगा सागर संगम में स्नान करना चाहिए इससे विद्वान लोग दस अशुमे ग्यग्यों के फल की प्राप्ति बतलाते हैं तत्पशात पापदूर करने वाली वेतर्णी नदी में जाकर विरज तीर्थ में स्नान करें इससे मनुष्य चंद्रमा की भांती शोभा पाता है प्रभाव क्षेत्र के भीतर कुल नामक तीर्थ में जाकर मनुष्य सब पापों से छूठ जाता है तथा सहस्त्र गौदानों का फल पाकर अपने कुल का भी उद्धार कर देता है सोन नदी और जोतिर रथी के संगम पर निवास करने वाला पवित्र मनुष्य देवताओं और पित्रों का तरपन करके अगनी उष्ठम यग्य का फल प्राप्त करता है सोन और नर्मदा के उद्धम सानपर बन्शकुल्म तीर्थ में आचमन करके मनुष्य अश्मे यग्य का फल प्राप्त करता है कौशला के तट पर रिशब तीर्थ में जाकर तीन रात उपवास करने वाला मनुष्य अश्मे यग्य का फल पाता है कौशला के किनारे काल तीर्थ में जाकर स्नान करें तो ग्यारह बैल दान करने का पुन्य प्राप्त होता है पुश्पवती में स्नान करके तीन रात उपवास करने वाला मनुश्य सहस्त्र गौदानों का फल पाता और अपने कुल का भी उद्धार कर देता है तदनंतर जहां परशु राम जी निवास करते हैं उस महेंद्र परवत पर जाकर राम तीर्थ में स्नान करने से मनुष्य अश्मेग यग्य का फल पाता है वही मतंग का क्षेत्र है जहां स्नान करने से सहस्त्र गौदानों का फल मिलता है उसके बाद श्री परवत पर जाकर नदी के किनारे स्नान करें वहां देव्रिद में स्नान करने से मनुष्य पवित्र एवं शुद्ध चित्धो अश्मेग यग्य का फल पाता और परम सिद्धी को प्राप्त होता है तदनंतर कावेरी नदी की यात्रा करें वहां स्नान करके मनुष्य सहस्त्र गौदानों का फल पाता है वहां से आगे समुद्र के ततवर्ती तीर्थ में जिसे कन्या तीर्थ कहते हैं जाकर स्नान करें वहां स्नान करने से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है तदनंतर समुद्र मध्यवर्त्य गौकर्ण तीर्थ में जा, भगवान शंकर की पूजा करके, तीन रात उपवास करने वाला मनुश्य, दस अशुमे ग्यग्यों का फल पाता और गणपती पत को प्राप्त होता है, बारह रात तक वहाँ उपवास करने वाला मनुष्य कृतार्थ हो जाता है उसे कुछ भी पाना शेश नहीं रहता उसी तीर्थ में गायत्री देवी का भी स्थान है जहां तीन रात उपवास करने वाले को सहस्त्र गौदान का फल मिलता है ततपशाच सदा सिद्ध पुर्षों द्वारा सेवित गोदावरी की यात्रा करने से मनुष्य गवा में यग्य का फल पाता और वायू लोग को जाता है वीर्णा के संगम में स्नान करने से वाजबी यग्य का फल प्राप्त होता है और वर्दा संगम में नहाने से सहस्त्र गौदान का फल मिलता है